Welcome to my YouTube channel smile stock market. Friend, जो भी चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए। फ्रेंड, लेटेस्ट अभी एक वीडियो आ चुकी है जिसमें दो कवर शेयर को कवर किया, हैप्पीएस्ट माइंड को प्लस प्रिंस पाइप्स को। दोनों स्टॉक बहुत ही शानदार है, दोनों स्टॉक में बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। जरूर इन वीडियो इस वीडियो को देखना ना भूले। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और आखिरी में वीडियो के एंड में भी मिल जाएगी। तो फ्रेंड, आज जो शेयर को अपन कवर करेंगे उसका आप देख सकते हैं, करीब मैंने एक महीने मतलब छः महीने पहले जब वीडियो बनाया था तो इस टाइम इसके थ्री फाइव सेवन थ्री का प्राइस था और तो कंपनी का शेयर अभी करीब अप्रॉक्स डबल से भी ऊपर हो चुका था, बट मार्केट में प्रेशर भी था, स्टॉक में लगातार प्रॉफिट बुकिंग हो रही थी, नीचे तक भी आया था, कई लोगों ने इसमें एसआईपी भी किया था। तो इसमें मैं कहने का मतलब क्या आपको बताना चाहता हूँ कि आप अगर अच्छे स्टॉक में रहते हैं, उसमें टाइम देते हैं तो डेफिनेटली उसमें आपका पैसा डबल होता है। तो आप देख सकते हैं ये स्टॉक था सात जुलाई को पैंतीस सौ अस्सी रुपये के आसपास था और अभी का प्राइस देख सकते हैं स्टॉक का कितना है। तो चलते कंपनी के स्टॉक को कवर करते हैं। तो फ्रेंड, अपन आगे कंपनी के चार्ट पैटर्न में आप नाम पढ़ सकते हैं, H L glasscoat limited company का अभी का प्राइस देखेंगे तो छः हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये के पास है। मैंने लगातार स्टॉक पे वीडियो बना रहा हूँ, आपको कई बार कई लोगों ने एस I P भी किया, इसमें पाँच हज़ार तक भी आया था स्टॉक, तब भी मैंने वीडियो बना के इसमें लोगों को बोला था कि आप एस I P कर सकते हो। तो कई लोगों ने बावन सौ, किसी ने पचपन सौ, किसी ने अंठावन सौ तक इसमें एस I P के उनको अच्छा फ़ायदा भी हो रहा है। तो बट अभी मार्केट में प्रेशर है और कंपनी ने अभी कोई भी रिजल्ट का अनाउंसमेंट नहीं किया, तो डेफिनेट स्टॉक में अगर आपको नीचे लेवल पे मिलता है कि मार्केट अभी प्रेशर में, तो स्टॉक में एसआईपी करना मत भूले। स्टॉक जब भी आपको पाँच हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार पाँच सौ के नीचे मिले या फिफ्टी एट हंड्रेड के आसपास भी मिले तो स्टॉक को आप एसआईपी के रूप में कर सकते हैं, क्योंकि ये चार्ट का पैटर्न ही आपको मैं दिखाना चाहूँगा। पाँच दिन की बात करें तो पाँच दिन में आप देख सकते हैं स्टॉक ने नेगेटिव रिटर्न दिए, बहुत ही ऊपर लेवल तक गया था छः हज़ार छः सौ अस्सी रुपये, उसके बाद भी अभी नीचे है। एक महीने की बात करें तो एक महीने में देख सकते हैं करीब पंद्रह परसेंट के रिटर्न दिए। छः महीने की बात करें तो छः महीने में आप देखेंगे स्टॉक में करीब नब्बे परसेंट के रिटर्न दिए। एक साल की बात करें तो एक साल में आप देखेंगे तो दो सौ चालीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। अगर चार्ट पैटर्न को आप गौर से देखें तो आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि स्टॉक में पहले जंप आती, फिर प्रॉफिट बुकिंग होती, फिर एक जंप आती, फिर प्रॉफिट बुकिंग, फिर एक जंप, फिर एक प्रॉफिट बुकिंग। ये इस टाइप का चार्ट पैटर्न है इस स्टॉक कंपनी का। बीच में करीब top fifty two, fifty two week hike लगाता है, उसके बाद करीब पंद्रह बीस परसेंट आराम से गिरावट दिखा देता है, उससे ज़्यादा की गिरावट दिखा देता है, बट कंपनी थोड़ा कंसोलिडेटेड फेज दिखाती है, मतलब लगातार एक फ्लैट परफॉर्मेंस दिखाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैट परफॉर्मेंस, उसके बाद एक जंप लेगी अच्छी खासी और फिफ्टी टू वीक हाइक मार के दस दस परसेंट नीचे आके दिखती है। तो ये कंपनी का चार्ट पैटर्न है। कंपनी का नेचर भी ऐसा ही है कि कंपनी जंप लेगी फिर थोड़ा कंसोलिडेटेड या फ्लैट पैटर्न दिखाती है। कंपनी के पाँच साल की बात करें, एक मिनट की इसमें कुछ गलत दिखा रहा है, मैं बीएसई में ओपन करता हूँ। फ्रेंड, एनएससी में थोड़ा गलत दिखा रहा था डाटा, तो वहाँ पे अपडेट नहीं हुआ मेरे ख्याल से। तो देख सकते हैं करीब एक साल में अगर स्टॉक में तीन सौ अस्सी परसेंट के रिटर्न दिए अपने शेयर होल्डर को, पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में भी आप देख सकते हैं अपने शेयर होल्डर को करीब चार हज़ार परसेंट के रिटर्न दिए। मतलब आप सोच सकते हैं एवरेज करीब आठ सौ परसेंट के आसपास अपने शेयर होल्डर को रिटर्न दे रही है कंपनी।
कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम कंपनी ने सेवेंटी टू थाउज़ेंड परसेंट के अपने शेयर होल्डर को रिटर्न दिए। कंपनी का पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको यही चीज़ नज़र आएगा कि कंपनी पहले जंप लेती, फिर एक फेज दिखाती, फिर जंप, एक फेज कंसोलिडेटेड फेज या फ्लैट परफॉर्मेंस भी बोल सकते हैं, उस टाइप का ये चार्ट पैटर्न आपको नजर आएगा। कंपनी की बात करें फ्राइडे के दिन की परफॉर्मेंस की, आप देख सकते हैं सिक्स थ्री टू सेवन पे ओपन हुआ था, हाई लगाया था सिक्स सेवन टू जीरो, लो बनाया था six three two seven. Market cap के हिसाब से कंपनी एक micro cap sorry small cap type की कंपनी है। पी रेशियो देख सकते हैं वन फोर फोर का है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो point zero one six one का कंपनी का है। कंपनी में एक चीज़ का बेनिफिट है, जो इसका बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर है gmm pfaudler, उसमें एक इन्वेस्टिगेशन चल रहा है सेबी की तरह से, जिस तरह से उस स्टॉक में बहुत ही ज़्यादा प्रेशर बना हुआ है और उसका पूरा बेनिफिट क्या होता है, कोई स्टॉक में अगर प्रेशर बना है तो उसका जो कॉम्पिटिटर होगा उसको बहुत ज़्यादा फायदा होता है। तो सेम gmm pfaudler में प्रेशर चल रहा है और इसका पूरा पूरा फायदा उठा रहा है hle glascoat. But gmm pfaudler भी आप देख सकते हैं अच्छा खासा भागने को दिखता है, बट उसमें लगातार अच्छी प्रॉफिट पहले भागता है और उसमें प्रॉफिट बुकिंग हो जाती है, वो सेम रेंज में घूम रहा है बहुत टाइम से। वो भी स्टॉक अच्छा है, बट उसमें अभी तब तक सेबी क्लियरिफाई नहीं करेगी तो बड़ा इन्वेस्टर उसमें इन्वेस्टमेंट करने से डरेगा। कंपनी का 52 वीक हाई की बात करें तो 7549 का है, 52 वीक लो की बात करें तो तेरह सौ सत्रह रुपये का है। कंपनी के आगे अपन बैलेंस शीट में तो कंपनी की बैलेंस शीट देख सकते हैं छब्बीस करोड़ के रिजर्व है, फिर सिक्सटी वन, फिर अब वन ट्वेंटी नाइन। छोटी कंपनी है, कंपनी के रिजर्व इसलिए सेम ही रहेंगे, ज़्यादा बड़े रिजर्व नहीं रहेंगे। कंपनी के ऊपर कर्जे की बात करें तो कंपनी के ऊपर कर्जा भी है, बट आप देखेंगे तो सिक्सटी करोड़, फिफ्टी सेवन करोड़, फिफ्टी फाइव करोड़ के आसपास का कर्जा है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो करीब कंपनी के ऊपर बीस करोड़ का कर्जा है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स की बात करें तो कंपनी के पास करीब उन बीस करोड़ के आसपास का कैश भी है। कंपनी की बैलेंस शीट ठीक ठाक नजर आ रही है, बट कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है उसमें मोनोपोली एंजॉय करती है। तो कंपनी के बारे जिस एक बार बात कर ले तो कंपनी क्या करती है, hle glascoat limited is the business of the manufacturing and the sales of the glass liquid equipment and the filter and the drying equipment the various industries in our country. तो कंपनी के हो गया। तो चलते कंपनी के पीयर्स की बात करें तो पीयर्स में ये इसका बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर है। इसकी जो सेल्स होती है इससे भी बड़ी होती है। अब gmm pfaudler को बोल सकते हैं, gmm pfaudler की सेल इससे बहुत ज़्यादा आती है। अब ये चीज़ नोट रखना, जैसी अगर सेबी से अगर क्लीन चीट ग्रीन चीट इनको मिल जाती है तो आप समझ सकते हैं hle glascoat में प्रेशर आ सकता है, बट जब तक नहीं है तब तक इसका आप बेनिफिट भी उठा सकते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट भी इंप्रूवमेंट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो आप देख सकते हैं सितंबर में कंपनी की सेल थी एक सौ नौ करोड़, फिर एक सौ पंद्रह, फिर एक सौ सत्ताईस, कोविड के कारण थोड़ा नीचे आए थे एक सौ बारह करोड़, फिर एक सौ दस करोड़ के आसपास। कंपनी के एक्सपेंस भी देख सकते हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो अठारह करोड़, पच्चीस, बाईस, बाईस, फिर उन्नीस करोड़ के आसपास का है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं, सारे एडजस्टमेंट होने के बाद ग्यारह करोड़, सत्रह करोड़, अठारह, चौदह, तेरह, ये थोड़े दो क्वार्टर से थोड़ा नीचे है। कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो कंपनी का सेल्स देख सकते हैं साल भर साल का, तो कंपनी का डाटा आपको दिसंबर दो हज़ार दस से मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कंपनी की सेल उस टाइम फोर्टी फाइव करोड़ की होती थी, fifty three, seventy, seventy same range में गुजरना सेवेंटी में ही।
फिर आप देख सकते हैं कंपनी ने 88 का लेवल टच किया, फिर 92, फिर 81, 97, मतलब आप इसका देखेंगे ये जो कंपनी का 337 का, तो इसके पीछे की भी एक रीज़न है कि इसमें प्रमोटर ने बहुत ज़्यादा अपनी होल्डिंग बढ़ाई थी। आप यहाँ नोट करके रख सकते हैं, मार्च 2020 है ना, इसके पहले कम जो इसके प्रमोटर थे उनने बहुत ज़्यादा स्टॉक उठाया था उनने। तो आप देख सकते हैं उसके कंपनी की सेल बढ़ते हुए देखने को मिले, फिर 330, फिर 380, फिर 421, नाउ देख सकते हैं 467 करोड़ की। कंपनी का नेट प्रॉफिट भी देखें तो नेट प्रॉफिट भी आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। पहले आप 203 ये सेम ही रेंज में घूम रहा था, आप देखते हैं 4 5 6 7, बट उसके बाद आप देख सकते हैं दो डिजिट में कंपनी का नंबर आया, फिर थर्टी एटीन से थर्टी एट हो गया, फिफ्टी टू, फिर सिक्सटी टू, मतलब कंपनी की परफॉर्मेंस अभी अच्छी हो रही है। ये चीज़ बहुत ही अच्छा है कि कंपनी का जैसे शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक करते हैं अपन, तो ये एक इंपॉर्टेंट आपको कुछ समझने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कंपनी में सितंबर 2019 में कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न था 50% और दिसंबर 2019 में देख सकते हैं 74% की होल्डिंग बना बढ़ा दी थी, मतलब 25% प्रमोटर ने होल्डिंग बढ़ा दी थी। और उसके बाद यहाँ पे नंबर भी आप देखेंगे तो क्वार्टरली ईयरली, तो इसमें भी आपको समझ में आएगा कि कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट बढ़ते हुए आपको देखने को मिला, जिसके कारण ये देख सकते हो मार्च 2019 में कंपनी की सेल बढ़ते हुए मिली 337। तो मतलब सबसे ज़्यादा फायदा प्रमोटर का ही हुआ होगा कि उन लोग को पता था कि कंपनी और ऊपर जा सकती, बड़े बड़े बल्क को मिले होंगे, उनको ऑर्डर मिले होंगे, जिसके कारण से उनने अच्छा माल उठाया था। बट उसके बाद थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं लगातार तीन क्वार्टर से अगर आप बात करें तो 71 था, फिर 70 से 70 आ गया करीब। अभी भी प्रमोटर ने लास्ट क्वार्टर में करीब 1% से होल्डिंग कम करी। वहीं बात करें एफ I S की, अगर एफ I S यहाँ पे माल उठाते तो आपको कोई भी डरने की बात नहीं। तो एफ I S देख सकते हैं 5% की होल्डिंग कर दी है। डी एस ने कोई भी नहीं, फ्लैट परफॉर्मेंस रखा है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक ने यहाँ पे होल्डिंग कम करी है। तो जिसके पास भी स्टॉक है आप उसको लॉन्ग टर्म में लेके चल सकते हैं। कंपनी के रिजल्ट अभी आए नहीं है, डेट भी नहीं आई है, तो डेफिनेट कंपनी अच्छी है। जब तक कंपनी में मोनोपोली एंजॉय कर रही है तब तक आप स्टॉक में बने रह सकते हैं। अगर gmm pfaudler पे भी इसको नज़र रखना है आपको, gmm pfaudler को अगर ग्रीन चेट मिल जाती सेबी से कभी भी, तो उसके पीछे इसको बहुत ज़्यादा अगर ग्रीन चेट उसको मिलती है तो इसको स्टॉक में ज़रूरी प्रेशर बन सकता है। तो थोड़ा आप उसको भी अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए, उसकी न्यूज़ को पढ़ते रहिए, कहीं कभी भी आ सकती है उसकी न्यूज़, कभी टाइम भी लगता है। जरूर कई लोग बोल पूछते सर कितना टाइम लगता है, तो फ्रेंड कुछ भी नहीं पता, कई एक साल में भी हो सकता है, कई पाँच साल में, कभी दस साल में, इनका कुछ नहीं कभी चलो पंद्रह साल बाद भी इसका क्लियर नहीं आया। तो इसका आप ठीक है, जब तक नहीं आ रहा तब तक आप स्टॉक को थोड़ा मिनिमम क्वांटिटी लगा सकते हैं gmm pfaudler में, बट कंपनी के रिजल्ट देखने के बाद। तो अभी जिसके पास ये स्टॉक है तो उसको होल्ड ही करना है आपको लॉन्ग टर्म के लिए, कोई भी प्रेशर पैनिक होने की जरूरत नहीं। अगर आपको ये स्टॉक नीचे लेवल पे मिले तो जरूर इसमें एसआईपी करने से चूकना मत, नहीं तो फिर बाद में आप पछताओगे। तो आशा करता हूँ वीडियो में बहुत कुछ सीख लिया होगा। Please like and subscribe my channel, और आपको कोई क्वेरी हो तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ज़रूर मैं इसका आंसर दे दूंगा।